हेलो दोस्त, आज हम देखेंगे कि आम को कैसे पकाते हैं। तो इसलिए आम पकाने के लिए हमने ले ली है, ये देखिए, ये एक बाल्टी है प्लास्टिक का, और इस तरह का जो सीमेंट का काम करते हैं वो ले ली है कढ़ाई। उसके ऊपर दे दिए हमने ये पेपर। उसके बाद ये जो सूखे हुए स्ट्रॉ है ये उसके ऊपर थोड़े से ये स्ट्रॉ को डाल दें डाल देंगे। तो इसमें क्या होता है, आ, ये सूखे हुए स्ट्रॉ देते हैं तो इसमें ज़्यादा गर्मी होती है जो आम पकाने में सहायक होती है, इसलिए हम इसमें थोड़ा स्ट्रॉ इस तरह देखिए डाल दिए हैं। और इसमें जो हमें आम पकाना है वो सभी आम को एक एक करके डाल देंगे। देखिए ये जो बड़ा वाला डेढ़ किलो का होता है, अभी छोटा छोटा हो गया है क्योंकि पेड़ भी अब बूढ़े हो गए हैं। और ये कुछ छोटे छोटे आम भी हमने लिए हैं, तो इसको हम उसमें डालेंगे। देखिए इतने सारे आम लाए हैं, तो ये सभी आम को हम डालेंगे इसमें। और ये देखिए ये कार्बाइड है, और ये कार्बाइड मिलता है लोहे के दुकान में, किसी हार्डवेयर के दुकान में मिल जाता है। इस कार कार्बाइड का हम इसमें उपयोग करेंगे। देखिए ये छोटे छोटे टुकड़े में इसको हमने तोड़ लिए हैं और कुछ है तो इसको हम लपेट देंगे इस कपड़े से, कपड़े में लपेट कर इसके इसमें डाल देंगे। तो देखिए ये बड़ा बड़ा वाला जो आम है हम इसको इस कढ़ाई में रख रहे हैं, प्लास्टिक की कढ़ाई में। और ये जो बचे हुए आम है इसको हम आ, नहीं पका नहीं पकाएंगे, सिर्फ इतना ही पकाएंगे। और ये देखिए ये छोटे छोटे आम है पर ये बहुत मीठे लगती है, तो इसको हम इस बाल्टी के अंदर डाल रहे हैं। इसको डालकर इसमें वो जो वो जो हम कपड़े में लिपट कर रखे थे वो कार्बाइड को यहाँ पर डालेंगे। देखिए इस तरह हम इसके अंदर वो कपड़े में लिपटे हुए कार्बाइड को रख लें लेते हैं। और उसके बाद और उसके ऊपर और एक लेयर बनाकर आम को डाल रहे हैं। अभी जो हम आम डाल रहे हैं ये सब कच्चे हैं, देख सकते हैं, एक भी कोई पका नहीं है, बिल्कुल ये सब कच्चे आम ही हैं। तो इसको इस तरह क्या करेंगे, देखिए वो कार्बाइड जो है वो पहले एक लेयर बना दिया, उसके ऊपर कार्बाइड रख दिया कपड़े में लिपट कर, और ये दूसरा देखिए। पर ये जो आम रख रहे हैं ये सभी के सभी कच्चे आम है, एक भी पका हुआ नहीं है। तो देखते हैं ये पहले बार हम ट्राई करके आ, ये ये आम किस तरह पक रहा है। और दूसरा जो देखिए इस पर भी हमने कार्बाइड थोड़ा सा कार्बाइड रख दी है, जो इसमें रखेंगे, जो बड़ा वाला आम है इसको पकाने के लिए हम यहीं पर इस तरह रखेंगे।
अभी हम क्या करेंगे, इस तरह जो सूखे स्ट्रॉ है इससे क्या करेंगे, इसके ऊपर ऐसे ढांक देंगे तो इसमें शायद थोड़ा सा और गर्मी हो जाएगा। तो इस तरह का हमने इसको जो हमने लिए थे उसके ऊपर क्या करेंगे, ये जो बोरी है प्लास्टिक की, इस प्लास्टिक की बोरी को ऐसे उसके ऊपर में लपट कर इसको बांध देंगे अच्छी तरह। इस दोनों को इस तरह लपट कर बांध देंगे ताकि गर्मी गर्मी हो सके, अंदर गर्मी हो हो सके और वो गर्मी में वो आम जो हम जितने सारा आम है वो अच्छी तरह पक सके। अभी देखिए इतने सारा बच गए हैं तो इसको हम डाल देंगे। ये टीन है जो है, इस टीन के अंदर हम वो पके हुए इसको भी डाल देंगे। यहाँ पर थोड़ा कार्बाइड भी है। तो देखिए यहाँ पर इतने सारे बिल्कुल बाल्टी के फुल हो गए हैं। इतना बड़ा बाल्टी है इसलिए हम इसके ऊपर और थोड़ा कार्बाइड रख लेते हैं। यहीं पर देखिए कार्बाइड हमने रख लिया। इसमें मुझे कुछ ज़्यादा आम लग गई इसलिए इसमें दो जगह कार्बाइड हमने लिपट कर इसके अंदर डाल दिए। अभी इसको इसके ऊपर हम वो सूखे हुए स्ट्रॉ को डालकर उसके ऊपर वो जो प्लास्टिक का बोरा है, देखिए हम स्ट्रॉ डाल दिए और ये प्लास्टिक का बोरा ऐसे इसके ऊपर डालकर इसको अच्छी तरह बांध देंगे। और इसको देखिए हमने ऐसे पाल जो अभी देखिए इस तरह हमने ये तीनों को बंद कर दिया है। ये टीन वाला को ऐसे और दूसरे वाले को ऐसे, जो बाल्टीन वाला है ये बाल्टी वाला को इस तरह हमने इसके ऊपर बोरा देकर प्लास्टिक के इसको भी इस तरह बांध दिए है। तीनों को हमने बांध दिए और चार दिन का चार दिन तक वैसे छोड़ दिए। अभी चार दिन हो गया है तो देखेंगे किस तरह पके हुए। तो यहाँ पर हमने एक पाल रख लिए हैं और ये थोड़ा सा पानी लाए हैं। तो क्या करेंगे, जो आम है उसको अच्छी तरह धो लेंगे, धो कर रखेंगे। उसके बाद जो पके हुए होते हैं तो इसको भी हम धोकर खाना चाहिए। अगर बाज़ार में भी जो किसान लेते हैं आम पका करके, वो भी अच्छी तरह धोकर ही लें। तो देखिए ये सब आम देखिए ये पक गई है। अभी इसका जो स्ट्रॉ है इसको निकालना है। निकाल कर हम देख रहे हैं, पर ये जो कलर तो आ नहीं रहा है, पर आ, कलर जो कुछ कुछ कलर आई है उसमें, जो देखिए येलो कलर का ये कुछ आम ऐसे येलो कलर होकर पके हैं और कुछ कच्चे हर एक कलर का भी है।
पर आम जो है सब सब कुछ पक गए हैं। तो इसको इसको एक एक करके निकालेंगे। देखिए वो कार्बाइड भी अंदर है जिस तरह हमने रखा था। तो आज चार दिन हो गया, चार दिन में इतने पके हैं, थोड़े से कम पके हैं। अगर और एक दिन रह जाता तो, पर ये जो कार्बाइड हमने रखा था तो इस अब मुझे लग रहा है कि ये सब धूल हो गए हैं, बिल्कुल देखिए डस्ट हो गया है। हमने जो रखा था वो बड़ा साइज का था, छोटे-छोटे टुकड़े रखा था, पर ये सब देखिए इसके अंदर जो रिएक्शन होकर ये सब क्या हो गया है, ये सब आ, बिल्कुल डस्ट हो गया है, धूल जैसा हो गया। पर उससे हमारा कुछ मतलब नहीं हो सकता हो ऐसा। देखिए किस तरह ये आम पके हुए हैं, आप देख सकते हैं। और अभी इसका भी देखेंगे, इसमें हमने वो जो बड़े-बड़े वाला आम रखे थे इसका क्या हाल हुआ है, इसको भी हम देख लेते हैं। अभी चार दिन हुए हैं ये आम पकाने में, और इस भी लगता है ये भी पक गए हैं। ये आम तो देखिए ये पक गया है, छोटा वाला जो आम है तो, और ये बड़ा वाला आम भी ये भी पके हैं, पर थोड़े कम पके हैं, इतना नहीं पके हैं। ये छोटे-छोटे आम जो है इसमें रखे थे, शायद इसमें अच्छी तरह हवा आ, इसका गैस है जो लीक हो गया हो, तो देखिए ये भी वैसे धूल जैसा हो गया है। इसमें भी पहले हमने दिखाया था, देखिए ये पूरा डस्ट जैसा हो गया है। तो इस जोड़ी में ये जो कढ़ाई में हमने रखे थे, देखिए ये यहाँ पर ये जो आम है, ये जिसके पास हमने रखे थे वो कार्बाइड का आ, को पुटली, वो सब क्या इसके पास जो जिसके पास रखा था वो पक गई है, ये वाला ये पक गई है। और, और बाकी पके हैं पर थोड़े-थोड़े अच्छी तरह पक नहीं पाए हैं, अच्छी तरह पक नहीं पाए हैं। इसलिए हम क्या करेंगे, इसको इसमें नहीं रखेंगे, इसको हम इस टीन वाले टीन में डाल देंगे। इसके जितने आम है इसमें डाल देंगे। तो इसके, इसके अंदर हम वो आम को डाल देंगे और देखेंगे, और एक दो दिन हम इसको इसमें डाल कर रखेंगे। वैसे तो चार पाँच दिन में हम अगर ये सूखे हुए स्ट्रॉ का इस्तेमाल करते हैं तो वैसे भी ये आम पक जाएगा, पर कार्बाइड लेते हैं तो क्या होता है, तो ये एक एक्सपेरिमेंट की तरह है। तो पहली बार हम देखते हैं कि किस तरह ये, ये, ये आम को पकाए जाते हैं। तो बाज़ार में जो आम केले जो भी मिलते हैं वो आ, इस कार्बाइड में पक, पकाते हैं, उसमें सभी में इस कार्बाइड का यूज होता है।
तो वो जो यूज किए हुए कार्बाइड को हम रखे, रख रहे हैं। देखिए, और अभी यहाँ पर वो जो दो कार्बाइड है, दो कार्बाइड के पुतला इसको डाल दे, उसके ऊपर जो सूखे हुए स्ट्रॉ, हमारे लोकल लैंग्वेज में इसको पुआल कहते हैं, पुआल। और ये जो है, ये धान के जो धान जो चाष खेती होती है धान की, तो उसमें जो निकलता है वही है, ये सूखे हुए स्ट्रॉ है। तो इसको इसके ऊपर हमने ऐसे डालकर इसके ऊपर अच्छी तरह इसको देखिए, ये प्लास्टिक का बोरे बोरा है, तो इसके ऊपर भी इसको ऐसे अच्छी तरह सील कर देंगे ताकि अंदर गर्मी हो सके और गर्मी होकर वो आम पक जाए। और ये जो बड़ा वाला आम है बहुत अच्छा लगता है। तो और वो बाकी जो आम हमने निकाले थे इस सभी को एक एक करके अच्छी तरह पानी में धो लेंगे। खाने से पहले या बाजार लेने से पहले सभी किसान भाई को और सभी लोगों को जो भी वीडियो देख रहे हैं, अगर आप इस प्रोसेस का उपयोग करेंगे, अगर आप कार्बाइड का उपयोग करेंगे फल पकाने में, तो आपको निवेदन है कि आप अच्छी तरह पानी में इसको खाने से पहले या बाजार लेने से पहले अच्छी तरह पानी में धो लें। तो देखिए, हम एक एक करके अच्छी तरह धोकर यहाँ रख रहे हैं। तो इस तरह हमने एक एक करके सभी आम, जितने भी आम है सभी को अभी धो रहे हैं। देखिए इस तरह पकी हुई है ये आम, और ये सभी आम को हमने इस तरह निकाल लिए हैं। देखिए किस तरह पके हुए हैं, कुछ ये देखिए हरे रंग भी है और कुछ येलो कलर का भी होकर पक गई है। तो मुझे लग रहा है इसमें, और ये जो बड़ा वाला आम है, ये देखिए दो आम पके हुए थे, ये वाला ये आम पकी हुई है। देखिए यहाँ पर ये देख सकते हैं इस तरह का ये पकी हुई है। इसका कलर तो नहीं आया पर ये पकी हुई है। और वो जो हमने रखा था, देखिए अभी इतने सारे आम जो हमने रखे थे वो सब पक गए हैं। ये पानी सूख जाएगा तो इसको अच्छी तरह फिर पोंछ करके हम खा सकते हैं।